Everyone, welcome to Seepika Social Science Classes. So students, in this lecture we are going to study about how participants saw the movement. Which movement? Civil Disobedience movement, क्योंकि हम उसी मूवमेंट की बात कर रहे हैं हम। तो स्टूडेंट्स हम रिकॉल करते हैं अपना प्रीवियस लेक्चर कि हमने उसमें क्या पढ़ा था। उसमें हमने पढ़ा था दांडी मार्च के बारे में और दांडी मार्च कैसे Civil Disobedience movement के साथ इवॉल्व हुआ था, लोगों ने उसमें कैसे पार्टिसिपेट किया था और जब वो मूवमेंट में वायलेंस ज़्यादा क्रिएट हो गया था तो गांधी जी ने उस मूवमेंट को कॉल ऑफ किया और एक पैक्ट साइन किया किसके साथ, इरविन के साथ, जहाँ पर उन दोनों ने अपनी अपनी डिमांड्स रखी। तो वहाँ पर उन्हें लंदन में सेकेंड राउंड टेबल के लिए, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए इनवाइट किया गया था। गांधी जी वहाँ पर गए पर उन्हें वहाँ पर उस कॉन्फ्रेंस में कुछ भी हाथ नहीं लगा। तो गांधी जी ने सोचा मुझे अपने मूवमेंट को दोबारा से रीलॉन्च करना चाहिए और इसलिए उन्होंने अपने मूवमेंट को रीलॉन्च किया, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के लोगों ने पार्टिसिपेट किया। स्टूडेंट्स आपको याद होगा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी पार्टिसिपेशन हुआ था लोगों का, सिटीज़ में हुआ था, कंट्री साइड में हुआ था, और ट्राइबल पीपल हो गए, पीजेंट हो गए, फार्मर्स, प्लांटेशन वर्कर्स, इन सबने पार्टिसिपेट किया था। तो क्या स्टूडेंट्स उस टाइम पर उनका जो मेन मोटिव था, क्या वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ना था? नहीं, तब उस मोमेंट में लोगों ने अपने प्रॉब्लम्स के लिए फाइट किया था। मतलब जो रिच फार्मर्स थे या पुअर पीजेंट थे, रेंट कम हो जाए, हमारा टैक्स कम हो जाए, प्लांटेशन वर्कर्स थे वो चाहते थे हमारी फ्री एंट्री और एग्जिट हो जाए हमारे फील्ड से, तो टोटली वो एंटी ब्रिटिश नहीं था। तो अब हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे कि जो पार्टिसिपेंट हैं उन्होंने उस मूवमेंट को कैसे लिया, क्या उन्होंने इस मूवमेंट को एंटी ब्रिटिश लिया या अपनी प्रॉब्लम्स को लेकर उन्होंने पार्टिसिपेट किया। तो हम पढ़ेंगे इसमें what, why did they participate in the movement, what were their ideologies and what did Swaraj mean to them. So हम बात करेंगे सबसे पहले कंट्री साइड। कंट्री साइड में हमने दो कैटेगरीज में मैंने डिवाइड किया, रिच फार्मर्स और पुअर पीजेंट में, और स्टूडेंट्स टाउन्स में डिवाइड किया है इंडस्ट्रियल ओनर्स और इंडस्ट्रियल वर्कर्स में, और एक कैटेगरी है हमारी वुमेन। तो स्टूडेंट्स हम इस फाइव कैटेगरीज के बारे में पढ़ेंगे कि इन लोगों ने मूवमेंट में कैसे पार्टिसिपेट किया। तो फर्स्ट कैटेगरी है हमारी रिच फार्मर्स। रिच फार्मर्स वो होते थे जो क्रॉप्स, जिनकी अपनी लैंड होती थी और जो कमर्शियल क्रॉप्स को उगवाते थे। अब क्या हो चुका था, पिछले लेक्चर में आपने देखा था रिसेशन चल रहा, डिप्रेशन चल रहा था, इकोनॉमिक डिप्रेशन, मतलब जिसके कारण जो क्रॉप्स की जो प्राइजेस थी वो बिल्कुल क्या होती जा रही थी, डाउन होती जा रही थी। अब रिवेन्यू जो गवर्नमेंट को पे करना था वो तो उतने का उतना ही था, हाई का हाई, पर प्राइजेस जो कमोडिटीज की थी, जो एग्रीकल्चर गुड्स की थी, वो क्या होती जा रही थी, कम होती जा रही थी। इसमें जो रिच फार्मर्स को अपना रिवेन्यू पे करने में बहुत प्रॉब्लम आ रही थी, वो अपना रिवेन्यू पे नहीं कर पा रहे थे। तो उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट से अपने जो रिवेन्यू की, जो हाई रिवेन्यू जो वो डिमांड कर रहे थे उसको डिडक्ट करने की बात की, पर गवर्नमेंट ने वहाँ पर कोई डिडक्शन नहीं की, कोई रिडक्शन नहीं की। तो इस वजह से जो रिच फार्मर्स थे वो क्या हो गए, ब्रिटिशर्स के खिलाफ हो गए। तो उन्होंने कहा था हम इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे ताकि हमारा जो रिवेन्यू है वो क्या हो जाए, डिडक्ट कर दिया जाए। तो यहाँ पर रिच फार्मर्स का नोशन क्या हुआ, जो रिच फार्मर ने अपना फ्रीडम को लेके आइडिया क्या लिया, स्वराज को लेके क्या आइडिया लिया, अगेंस्ट the revenue, कि हमारा क्या होना चाहिए, इसमें रिवेन्यू कम हो जाए, हम इसलिए इस मूवमेंट में गांधी जी की सपोर्ट करेंगे, ब्रिटिशर्स के खिलाफ इसलिए खड़े हैं ताकि जो हमारा रिवेन्यू है वो कम हो जाए। पार्टिसिपेंट इसमें मेन कौन से रिच फार्मर्स थे, Patidars in Gujarat and Jats in Uttar Pradesh. तो इसमें रिच फार्मर का नोशन जो था फ्रीडम को लेके वो क्या था, अगेंस्ट रिवेन्यू। अब हम पढ़ेंगे पुअर पीजेंट्स ने Civil Disobedience movement में किस नोशन से पार्टिसिपेट किया। पुअर पीजेंट कौन थे? पुअर पीजेंट वो लोग थे जो रिच फार्मर से लैंड लेते थे और उस लैंड पर वर्क करते थे, रेंट पर लेते थे वो लैंड इससे। तो अब पुअर पीजेंट भी इस चीज़ से परेशान थे कि रिवेन्यू जो था वो बहुत ज़्यादा था और जो क्रॉपिंग की जो वैल्यू थी, क्रॉप्स की जो वैल्यू थी वो धीरे धीरे क्या कर होती जा रही थी, डाउन होती जा रही थी, क्योंकि इकोनॉमिक डिप्रेशन चल रहा था जिसकी वजह से उन्हें अपनी क्रॉप्स की उतनी वैल्यू नहीं मिल पा रही थी। अब पीजेंट चाहते थे कि जो हमारा रेंट है जो वो बिल्कुल क्या हो जाए, रिमिट हो जाए, रिमिट मीन्स बिल्कुल माफ हो जाए। बट उसके लिए उन्होंने क्या चलाए, रेडिकल मूवमेंट्स चलाए, वायलेंट मेथड यूज किए और उन्होंने इसी वजह से ही पार्टिसिपेट किया था Civil Disobedience movement में ताकि उनका टैक्स क्या हो जाए या उनका रेंट जो है वो बिल्कुल क्या हो जाए, गवर्नमेंट माफ कर दे। But Congress was unwilling to support them. Congress जो थी वो पीजेंट के इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए रेडी नहीं थी, जो उन्होंने मूवमेंट चलाया था एंटी रेंट मूवमेंट, क्योंकि जो कांग्रेस थी वो किसका सपोर्ट करती थी, रिच फार्मर्स का। अगर पुअर पीजेंट्स रेंट पे नहीं करते तो वो किसके खिलाफ जाएगा, रिच फार्मर्स के, क्योंकि रेंट किसका था, वो रेंट किसको पे करना था, रिच फार्मर्स को पे करना था। अगर वो ये मूवमेंट चलाते हैं तो वो मूवमेंट किसके अगेंस्ट हो जाएगा, रिच फार्मर्स के। तो कांग्रेस जो थी वो कांग्रेस को कौन सपोर्ट कर रहे थे, रिच फार्मर सपोर्ट कर रहे थे, मनी वाइज भी सपोर्ट कर रहे थे। अगर कांग्रेस इनको सपोर्ट करती है रिच पुअर पीजेंट्स को, तो रिच फार्मर्स क्या हो जाएँगे, कांग्रेस के अगेंस्ट हो जाएँगे। इसलिए कांग्रेस उनके मूवमेंट में इतना उन्होंने इंटरेस्ट शो नहीं किया फार्मर्स के, पुअर फार्मर्स के मूवमेंट में। फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे अपनी नेक्स्ट कैटेगरी इंडस्ट्रियल ओनर्स, कि इंडस्ट्रियल ओनर्स का क्या उनकी डिमांड्स थी, क्या उनकी प्रॉब्लम्स थी, किस वजह से उन्होंने Civil Disobedience movement में पार्टिसिपेट किया, क्योंकि हर पर्सन ने अपने डिफरेंट डिफरेंट नोशन से Civil Disobedience movement में पार्टिसिपेट किया था। तो इंडस्ट्रियल ओनर्स की भी कुछ डिमांड्स रही होंगी जिसकी वजह से उन्होंने इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था। एक बात बता दूँ स्टूडेंट्स मैं आपको, जो इंडस्ट्रियल ओनर्स जो, जो थे वो फाइनेंसर्स थे कांग्रेस के, क्योंकि वो कांग्रेस को फंड्स प्रोवाइड करते थे, उनकी मनी वाइज हेल्प करते थे। क्योंकि आप देखो कोई भी मूवमेंट है, अगर हमने उसको लॉन्च करना है तो उसमें फंड्स की ज़रूरत पड़ेगी। मतलब किसी चीज़ को आप बायकॉट कर रहे हो, कोई पॉलिसी आप न्यू चला रहे हो, तो उन सबको चलाने के लिए फंड्स चाहिए होते थे, पैसे चाहिए होते थे। तो वो फंड्स कहाँ से आते थे? या तो फंड्स रिच फार्मर्स पे करते थे या वो इंडस्ट्रियल ओनर्स करते थे। तो कांग्रेस को इस चीज़ से बड़ी सपोर्ट मिलती थी उनके फंड से, उनको अपनी पॉलिसीज को चेंज करने में, अपनी न्यू पॉलिसीज को बनाने में ये जो इंडस्ट्रियल ओनर्स हैं, रिच फार्मर्स थे, ये बहुत हेल्प करते थे। अब हम देखते हैं इंडस्ट्रियल ओनर्स ने क्यों पार्टिसिपेट किया। इंडस्ट्रियल ओनर्स ने एक बात बताती हूँ आपको पीछे से रिलेट करते हुए। याद होगा आपको कि 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड वार जब हुआ था तो ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स जो भी थे सारे के सारे, वो किस में बिजी हो गए थे? फर्स्ट वर्ल्ड वार में। और वहाँ के जो इंडस्ट्रीज थी वो जो गुड्स बना रही थी वो वॉर से रिलेटेड गुड्स बना रही थी, जैसे उनकी यूनिफॉर्म हो गई, गम बूट्स हो गए और हथियार हो गए। तो उस टाइम पर जो उनकी इंडस्ट्रीज जो प्रोडक्ट्स बना रही थी उनमें डाउनफॉल आ रहा था, वो नहीं बना पा रही थी। तो वो चांस किसको मिला? हमारे इंडियंस को मिला, हमारे इंडियंस इंडस्ट्रीज को मिला। तब लोगों ने वहां पर अपनी इंडस्ट्रीज बनाई और उस इंडस्ट्रीज को फ्लोरिश किया और अच्छे प्रोडक्ट्स बनाए। अब उनकी जड़ें कहीं ना कहीं मजबूत हो चुकी थी इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज में और उन्होंने काफी उस टाइम पर पैसा कमाया। तो वो चाहते थे कि ब्रिटिश जो है वो या तो अपना इंपोर्ट कम कर दें यहाँ पर, क्योंकि उनको मेन प्रॉब्लम थी इंपोर्टेड गुड्स से, क्योंकि ब्रिटिशर्स अपने गुड्स को यहाँ पर लेके आते थे, यहाँ पर बेचते थे लो प्राइस पर, जिसकी वजह से जो इंडियन गुड्स थी वो नहीं बिक पा रही थी। और या वो चाहते थे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो यहाँ से चली जाए। तो इंडस्ट्रियल ओनर्स थे, उनका जो नोशन था आज़ादी को लेकर, उनका नोशन था कि wanted protection against imported goods, कि वो चाहते थे कि इंपोर्टेड गुड्स हमारी कंट्री में आना बंद हो जाए, क्योंकि जो गवर्नमेंट थी ब्रिटिश गवर्नमेंट वो किसी ना किसी तरीके से इंडियन, इंडियन इंडस्ट्रीज को हरास करती थी, जैसे उनकी गुड्स पर ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स लगा देती थी, ये अपने गुड्स को लो प्राइस पर बेचती थी ताकि लोग उनकी गुड्स को परचेज ना करें। तो इसकी वजह से इंडस्ट्रियल ओनर्स चाहते थे कि ब्रिटिशर्स हमारी कंट्री को या तो छोड़ के चले जाएं या उनकी इंपोर्टेड गुड्स जो थी वो यहाँ पर आनी क्या हो जाए, बंद हो जाए। इस नोशन से उन्होंने, अ, पार्टिसिपेट किया था Civil Disobedience movement में। तो स्टूडेंट्स हम देखते हैं उनके जो मेन जो प्रोमिनेंट लीडर्स थे वो थे इंडस्ट्रियलिस्ट थे जे डी बिरला और पुरुषोत्तम दास। उन्होंने बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस भी बनाई, जिसमें से उनकी प्रोमिनेंट ऑर्गेनाइजेशन थी F I C C I, means जिसको हम फिक्की बोलते हैं, Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, जो कब उन्होंने बनाई थी? इन 1927 में। अब आपने देखा है सबका नोशन अलग-अलग है, चाहे वो रिच फार्मर हो, चाहे पुअर पीजेंट हो, चाहे इंडस्ट्रियल ओनर्स हो, सब अपने अपने नोशन से इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट कर रहे थे। वो एंटी ब्रिटिश नहीं थे, पर वो अपनी प्रॉब्लम्स को लेकर पार्टिसिपेट कर रहे थे। पर धीरे धीरे आपको क्या लगता है कि ये Nationalism की उनमें फीलिंग आएगी कि हम अपने नेशन के लिए लड़ रहे हैं? ज़रूर आएगी, क्योंकि कोई भी प्रॉब्लम थी वो थी एंटी ब्रिटिश। अब वो जब देखेंगे कि उनकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो रही है तो धीरे धीरे ये कहाँ से कनेक्शन उनके अंदर Nationalism वाला कनेक्शन आना शुरू हो जाएगा, Nationalism वाली फीलिंग उनके अंदर आनी शुरू हो जाएगी। तो अब हम देखते हैं इंडस्ट्रियल वर्कर्स के बारे में। हमने अभी पढ़ा इंडस्ट्रियल ओनर्स और हमारी नेक्स्ट कैटेगरी है इंडस्ट्रियल वर्कर्स। अब ओनर्स और वर्कर्स दोनों के बीच में क्या था? एक ऑपोजिट रिलेशनशिप था, क्योंकि जो कांग्रेस थी वो किनको सपोर्ट करती थी? इंडस्ट्रियलिस्ट को। क्योंकि from the beginning Congress was considered a party of the industrialist. कि जो कांग्रेस है वो क्यों इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करती थी? क्योंकि जो सारे के सारे फंड्स मिलते थे वो कहाँ से जनरेट होते थे? इंडस्ट्रियल ओनर से। और ये फाइनेंशियली भी कांग्रेस की सपोर्ट करती थी। तो जो कांग्रेस के जो लीडर्स थे वो किसके फेवर में जाते थे? इंडस्ट्रियल ओनर्स के। क्योंकि इंडस्ट्रियल वर्कर्स अगर मूवमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे तो वही, वो यही चाहेंगे कि हमारा रेंट कम हो, हमारा टैक्स कम हो, और वो जो, वो किसके फेवर में नहीं जाएगा? इंडस्ट्रियल ओनर्स के फेवर में नहीं जाएगा, क्योंकि वो उन्हीं से ही लैंड लेके उन्हीं के ही लैंड पर वर्क करते थे, उन्हीं की ही फैक्ट्रीज में वर्क करते थे। अगर उनका, अगर वो वेजेस डिमांड करते हैं कि हमारी वेजेस ज़्यादा हो जाएं और हमें सैलरी अच्छी मिले, तो वो किसके अगेंस्ट जाएगा? इंडस्ट्रियल ओनर्स के। तो इस थॉट से कई लोगों ने, कई वर्कर्स ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया, बट कुछ वर्कर्स ने पार्टिसिपेट किया। वो कौन थे? 1930 में रेलवे वर्कर्स, 1932 में डॉक वर्कर्स, 1930 में लेबरर्स ऑफ छोटा नागपुर। बट इन सब ने पार्टिसिपेट किया, बट कांग्रेस वॉज हेजिटेंट और reluctant to include the workers demand. पर जो कांग्रेस थी वो इनकी डिमांड को हाईलाइट करने के लिए, इनकी डिमांड को फेवर करने के लिए रेडी नहीं थी, क्योंकि कांग्रेस को लगता था कि अगर वो वर्कर्स की डिमांड को प्रेफरेंसेस देगी, उसके स्ट्रगल में उनकी हेल्प करेगी, तो कहीं ना कहीं industrial industrialist will get align from the movement, कि कहीं ये ना हो कि इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे वो मूवमेंट में पार्टिसिपेट ही ना करें। इस वजह से कांग्रेस जो थी उनके, उनको सपोर्ट करने के लिए रेडी नहीं थी। तो हमने पढ़ा rich farmers, poor peasant, industrial owners और इंडस्ट्रियल वर्कर्स। इन लोगों ने सबने पार्टिसिपेट तो किया इस मूवमेंट में, पर गांधी जी ने जब दोबारा मूवमेंट रीलॉन्च किया इतने एंथुजियाज्म से इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया, क्योंकि उन्हें लगता था कि कहीं गांधी जी इस मूवमेंट को दोबारा से कॉल ऑफ ना कर दें जैसे उन्होंने पहले किया था। क्योंकि कोई भी मूवमेंट होता था जब वो थोड़ा सा वायलेंट होने लगता था, लोग रेडिकल मेथड उसमें यूज करने लगते थे, तो वो मूवमेंट को कॉल ऑफ कर लेते थे, क्योंकि कोई भी मूवमेंट विदाउट वायलेंस ज़्यादा टाइम तक नहीं चलता। तो जब वो वायलेंट होने लगता था गांधी जी इस मूवमेंट को वापस ले लग, ले लेते थे। इसलिए कुछ लोगों ने इस वजह से, इस डर से पार्टिसिपेट इतने एंथुजियाज्म से नहीं किया जितना उन्होंने पहले किया था।
करेंगे, हम पढ़ेंगे विमेन के बारे में कि वुमेन ने Civil Disobedience movement में कैसे पार्टिसिपेट किया। Women came forward to support Gandhi ji and participated in the Civil Disobedience movement. Women ने भी एक्टिवली पार्टिसिपेट किया, उन्होंने मैन्युफैक्चरिंग की सॉल्ट की, सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया। Women were the one who picketed sale of imported goods in public places, मतलब बायकॉट की उन्होंने इंपोर्टेड गुड्स की। और कई बार वुमेन जेल भी गई गांधी जी के सपोर्ट, सपोर्ट में, क्योंकि वुमेन को ये लगता था कि अब गांधी राज चल रहा है, गांधी जी के सपोर्ट के लिए हमें अपने नेशन को सर्व करना चाहिए, अपने नेशन को बचाने के लिए जितनी हेल्प होनी हो सकती है उतनी हेल्प करनी चाहिए। ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को शो करता है। इसके लिए वो कई बारी जेल भी गई। बट गांधी जी का व्यू थोड़ा सा चेंज था इस चीज़ को लेके, क्योंकि गांधी जी सोचते हैं कि अच्छी बात है कि वुमेन ने नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया, Civil Disobedience movement में पार्टिसिपेट किया, बट वुमेन की जो ड्यूटी है वो मेन ड्यूटी है कि she has to take care of her family, fulfil the role of good mothers, good wives, वो बन के रहें, अपने बच्चों की देखभाल करें, अपने घर का ख्याल रखें, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है। क्योंकि आपने देखा होगा कि वुमेन ने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, बट वुमेन को काफ़ी टाइम तक वो स्टेटस नहीं मिल पाया जो मैन के पास था। कांग्रेस लीडर्स में भी जो मेन लीडर्स होते थे वहां पर भी वुमेन को सीट नहीं मिली थी। तो सोसाइटल चेंजेस ऐसे थे जिसमें वुमेन को उनका जो स्टेटस था और उनकी जो रिप्रेजेंटेशन थी उसको ऑर्गेनाइजेशन नहीं मिल पाई थी। तो जो इस मूवमेंट में विमेन ने जो पार्टिसिपेट किया तो उनकी प्रेजेंस जो थी वो क्या रही, सिंबलिक प्रेजेंस बनी। मतलब जो उनका चेंज होना चाहिए था सोसाइटी में, जो उनको राइट्स मिलने चाहिए थे वो उनको नहीं मिल पाए थे और उनकी प्रेजेंस क्या रही, सिंबलिक प्रेजेंस रही। तो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हमने पढ़ा है how participant saw the movement, different participant means rich farmers, poor peasants, industrial owners, industrial workers and women. इन सब ने अलग-अलग नोशन से पार्टिसिपेट किया था नेशनल मूवमेंट में। तो स्टूडेंट्स, हम अपने लेक्चर में जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम देखेंगे limitation of the Civil Disobedience movement.